सो गाइज बेस कैबिनेट से रिलेटेड काफ़ी लोगों के मेरे पास कमेंट्स आते रहते हैं कि भाई कौन सा बेस कैबिनेट बेस्ट रहेगा कंपटीशन डीजे के लिए, या फिर फ्रंट फेस बेस्ट रहेगा, या फिर Horn Loaded Bass बेस्ट रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आज के टाइम में सबसे ज़्यादा लोग उसी कैबिनेट को पसंद कर रहे हैं जो कंपटीशन डीजे और एक अच्छे साउंड की प्रोवाइड क्वालिटी हमें दे रहा हो। Welcome friends, एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करते हैं। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो हम front bass versus horn loaded के बेस के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर इन दोनों बेस में से कौन सा कैबिनेट है वो हमारे साउंड के लिए सबसे बेटर रहेगा, यहाँ पर इनके लिए कितने कितने वाट के स्पीकर है वो हम ले सकते हैं, और हमारे लॉन्ग टाइम और सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है इन दोनों कैबिनेट्स में से कौन सा रहने वाला है। तो चलिए गाइस वीडियो को बिना देर की स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं हमारे फ्रंट बेस कैबिनेट्स के बारे में, जो सबसे पुराना कैबिनेट मान सकते हैं, काफ़ी टाइम से इस कैबिनेट का यूज़ किया जा रहा है। यहाँ पर फ्रेंड्स ये हमारा कैबिनेट लाइव और डीजे दोनों के लिए यूज़ किया जाता है और इस कैबिनेट का डिज़ाइन कुछ इस टाइप से रहता है। इसके विदाउट ग्रिल की बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके अंदर जो स्पीकर्स होते हैं उनका मैग्नेट होते हैं वो कैबिनेट के अंदर की तरफ रहता है और इसका कोन होता है वो बाहर की तरफ रहता है। फ्रंट बेस के अंदर भी काफ़ी डिज़ाइन के कैबिनेट्स हमें मिलते हैं, हालांकि सभी का प्रोसेसिंग सेम ही रहता है। और इस बेस का डिज़ाइन है वो हर कंपनी के पास में रहता है, JBL या RCF से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। और इसके लिए स्पीकर्स हैं वो यहाँ पर 800 वाट से लगाकर मैक्सिमम 2000 वाट तक के स्पीकर्स इस कैबिनेट के लिए यूज किए जाते थे, जो अलग-अलग टाइप के डिज़ाइन के हिसाब से इसको लेते थे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये कैबिनेट काफ़ी पुराने टाइम से यूज़ किया जाता है, तो साउंड की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए इसके बाद नए-नए कैबिनेट्स आए, जिसके बाद ये हमारा Horn Loaded Bass भी शामिल है। तो अब बात करते हैं हमारे Horn Loaded Bass के बारे में। सो गाइज ये है हमारा Horn Loaded Bass cabinet, जो यहाँ पर आप देख सकते हो। इस कैबिनेट के अंदर भी काफ़ी मॉडल्स के अलग-अलग कैबिनेट्स आते हैं। Horn Loaded की बेस की बात करें तो ज़्यादातर पॉप प्रोफेशनल के जो भी बेस है वो सारे के सारे Horn Loaded में ज़्यादा मिलते हैं हमको। और Horn Loaded Bass का मतलब ये नहीं होता कि इसके अलावा अलग से हॉर्न लगेगा, इसके कैबिनेट के डिज़ाइन के हिसाब से इस बेस का नाम रखा है Horn Loaded। और इसका कैबिनेट है वो विदाउट ग्रिल के कुछ इस टाइप से रहता है। इसके अंदर बड़े-बड़े एयर पास इस टाइप से रहते हैं, जो यहाँ पर काफ़ी लॉन्ग थ्रो करता है। और इसके लिए ज़्यादातर हाई वोल्टेज के स्पीकर्स ही यूज किए जाते हैं। तो अब गाइज बात करते हैं हमारे इस Horn Loaded Bass के डिज़ाइन की। तो यहाँ पर इसका बेस कुछ इस टाइप से रहता है। किसी किसी बेस में इसकी फ्रंट पे पूरी जाली कवर कर रही रहती है, तो किसी में ग्रिल आधी अधूरी रहती है। और इसके डिज़ाइन भी अलग-अलग कंपनी द्वारा अलग-अलग डिज़ाइन दिए जाते हैं। यहाँ पर बात करें इसके स्पीकर की, तो इसके स्पीकर को कहीं से भी सामने से नहीं दिखाया जाता है। इसके स्पीकर होते हैं वो यहाँ पर कर्व्ड बेस के टाइप लगाए जाते हैं और उसके आगे भी इसके यहाँ पर प्लाई से इस तरह से फिट किया जाता है कि वह आपको बिना ग्रिल के भी स्पीकर का डिज़ाइन कहीं से भी नज़र नहीं आता है।
इसके अंदर इस स्पीकर का मेन लोडिंग है वो यहाँ पर साइड से होता है। इसके लिए आपको अलग एंगल्स की ज़रूरत है जो आप खोलकर इस स्पीकर को लोड कर सकते हैं, इस टाइप से रहता है। एक कैबिनेट हमें सिंगल बेस और डुअल बेस दोनों टाइप में मिल जाते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स Front Bass के मुकाबले यहाँ पर Horn Loaded Bass का साउंड का प्रेशर अच्छा रहता है, इसलिए इस कैबिनेट को आज के टाइम में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। अब बात करें इस बेस के लिए स्पीकर्स की, तो यहाँ पर इसके लिए ज़्यादा हाई वोल्टेज के स्पीकर्स यूज करता है, यानी ज़्यादातर लोग 1200 वाट से शुरुआत करते हैं, 1500 वाट, 1800 वाट, 2000 वाट तक के इस बेस के लिए स्पीकर लेते हैं। इस बेस का ज़्यादा साउंड का रेस्पॉन्स है वो यहाँ पर 18 इंची बेस के साथ ज़्यादा रहता है, यहाँ पर इसलिए ज़्यादा लोग 18 इंची का बेस भी यूज करते हैं। इसके लिए सिंगल बेस यूज करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर 21 इंच या फिर 100 इंच के भी स्पीकर्स यूज कर सकते हैं। इस बेस के अंदर स्पीकर की फिटिंग है वो यहाँ पर साइड से होती है, जिसके अंदर किसी के अंदर स्पीकर बिल्कुल उल्टे फिट किए जाते हैं तो किसी का मैग्नेट है वो बाहर की तरफ रखा जाता है, यानी कैबिनेट के डिजाइन हर कंपनी के द्वारा अलग-अलग चेंज किया जाता है। अब गाइस बात करते हैं कि इन दोनों बेस कैबिनेट्स में से हमारे डीजे के लिए बेहतर बेस कौन सा रहने वाला है। तो यहाँ पर बात करें Front Bass की, तो यहाँ पर Front Bass का मेन यूज आप लाइव और डीजे के लिए ले सकते हो, लेकिन साउंड की क्वालिटी में और इम्प्रूव करने के लिए अब ज़्यादातर लोग है वो Horn Loaded Bass cabinet का चयन करते हैं। इस बेस के अंदर फ्रंट बुक बेस के मुकाबले हमको एक अच्छा साउंड की क्वालिटी मिलती है। यहाँ पर इसके अंदर हमें लॉन्ग थ्रो अच्छा मिलता है, डीप पंच है वो भी इसके अंदर काफ़ी गहरा रहता है और इसके लिए आप हाई वोल्टेज के स्पीकर्स यूज कर रहे हैं, इसलिए गाइज आजकल इस कैबिनेट का यूज ज़्यादा होता है। अब गाइज आप भी अपने डीजे के लिए नए कैबिनेट लेना चाहे तो ले सकते हो।